घंद ऐसान पधे मेरी सिंग मेरी यहह टो आज का मेरा कोई नालेज़ब। टापिक है और ना ही कोई इन्फार्मेटव वीडियो है ये मेरी सिंपल सी वीडियो है जिसमें हम 50 हुगलाने मिलकर जो है एक थोड़ी सी कोशच की है कि लोगों के दुख सुख में बराबर के शरीक हों और उनकी जो है वो हेल्प कर सकें तो हम पचास होगला ने मिलकर एक राशन बैक का प्रोग्राम किया है जिससे हम लोगों की जो है थोड़ी सी जो है हेल्प कर सकेंगा जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में बढ़ती भी बेरोजगारी बढ़ती भी महंगाई ने लोगों का जीना दुश्वार कर दिया है लोग अपने बच्चों का पेट पालने के लिए अपना पेट पालने के लिए जो है वो किसी मसीह की इंतजार में हैं वो ये सोचते ह कोई करिश्मा होगा कोई मौज़ा होगा जिसे ये जो पाकितान की बड़ती भी महंगाई है वो कम हो जाएगी और जो है वो फिर से जो है एक खोशहाल दिनी गुजारेंगे तो मैं तो ये तो चीज़ें नहीं कर सकता तो बस हमने थोड़ी सी कोशिश की है कि हम जो आने वाल रमदान शरीफ का महीना है उसमें लोगों के थोड़ी सी जो है वो हेल्प कर सकें लोगों की जो है थोड़ी सी मदद कर सकें तो इनके लिए हमने कमबाइन जो है वो कलेक्शन की है कलेक्शन करके हमने उन तक जो है वो राशन पहुंचाना है जैसा कि गवर्मेंट भी इस हैं वो वो कि हuing कर रही है लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन तक जो है यह राशन जो है वो को है नहीं पहुंच सकता हूं हम ने कुछ घरानों की लेस्ट बनाई है लिस्ट बना के जो है हम वो जो राशन बैग हैं वो उनके घर तक पहुंचाएं और उनकी थोड़ी सी हेल्प हो जाएगी मैं यह तो नहीं कहता कि हमारी इस थोड़ी सी कोशच की वजा से उनकी जो गुर्बत है वो खतम हो जाएगी उनकी जो परेशानिया है वो खतम हो जाएगी वो जो उनकी बेरोजगर है वो खतम हो जाएगी नहीं तिरफ थोड़ी सी जो है वो उनकी जो है वो हल्प हो जाएगी तो ये हमारी एक पचास वुकलाने मिलकर हमने एक थोड़ी सी जो है वो कोशच की है तो ये जो राशन हमने देना है तो उस उस चीज में कौन-कौन सी जो है वो चीजें शामल है तो ये मैं आप लोग को बता दूँ के उसमें दो क किलो का जो है वो आटे का थेला है तो इनके जो है हमने वो बैग बनाने है बैग बना के जो हमने लिस्ट तियार की है उस लिस्ट के मुताबिक जो है हम उनके उन लोगों के घर तक पहुँचाएंगे तो ये कौन से एरिया में देंगे कौन सी लोकेशन पर देंगे कौन सी सीटी में देंगे ये मैं आप लोगों को एंड में बता दूँ का कि ये राशन हमने कौन सी लाके में चलाना है और कौन-कौन से लोग जो है वो location किया है तो इससे पहले मैं आप लोगों को उन चीज़ों का visit करा देता हूँ जो हमने जिनके हमने राशन बैग बनाने है तो मैं आपको दिखाता हूँ वो वो चीज़ें जो जिनके हमने राशन बैग बनाने हैं मैं आप लोगों सबसे पहले दिखाए देता हूँ कि ये क्या है ये है शान घी के जो है वो काटन लिए है एक काटन में जो है ये आप लोगों को नजर आ रहा होगा बारा केजी का काटन है तो ये हमने लिए हैं 200 किलो घी के जो है वो काटन है तकरीबन 17 काटन है जिसमें हमन एक काटन में जो है वो बारा केजी जो है वो घी है शोन बनास पती घी है तो इसे जो है ये तकरीबां दो सो किलो घी है जो हमने जिन का हमने राशन बैक बनाना है और दूसरा है जामेश्षीरिंग की एक, ये काटन है इसमें जो हैं वो आप लोगो नजर आ रहे होंगे बारह पैट अएक vesodem में तो यह भी हमने जाईसे आपको यह आ रहा है चामे शीरिंग नजर थे जाने के काटं बनाई जाना है यह एंको और घैसा दोसरी चोमें पैक केड़ना है और वैटल चाय के काटन है जैसा आपको नदर आ रहा है तो यह भी उस बैक में जो है वो शामल होगा बाखी मैं आप लोगों को दिखाए देता हूं यह रहे चावल यह जो है यह चार जो है वो कटे हैं चार चावलों के यह जो है यह जराफा डबल जो है सुपर बनासपती के ये जो आप लोगों को नजर आ रहे हैं ये आप लोगों को नजर आ रहे हैं ये चार हैं इनको अभी हमने शापर में जो है दो दो किलो इनकी पैकिंग करनी है ये आगे वागे ये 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 आटे के सौ थेले हैं दस दस किलो का जो है ये आटा है ये फाइ लोगों तक हमने ये जो है वो राशन पहुंचाना है तो ये सो जो बैक हैं दस किलो आटे के तो ये शामिल होगा और इस में जो है ये जो है वो चावल बनेंगे और आगे मैं आप लोगों को दिखा देता हूं कि ये होगी आटा ये होगी दाल चना तो ये दो किलो का जो है ह और बैग बनाके जो है हमने जो है वो सारा जो है वो लोगों तक जो लिस्ट बनाई है वो उन तक पहुंचाएंगे तो इस तरह से जो है उन गरीब लोगों की जो है हम थोड़ी सी जो है वो हेल्प कर सकेंगे और वो जो है थोड़ी सी जो है उनको खुशी मिलेगी और उनका रमजान जो है मेरे ख्याल में 10 या 12 दिन अच्छे तरीके से गुजरेंगे और 10 दिन उनको जो है वो कोई टेंशन नहीं होगी तो इस तरह जो है हम लोगों ने लोगों की हल्प करने की कोशिश की है इन्शालला ये भी आगे भी करते रहेंगे